नमस्कार, मैं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 20 जनवरी, दिन शनिवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। KK Pathak लंबी छुट्टियों के बाद अपने पद पर आए वापस। अब Bihar में विज्ञापन नीति को सख्ती से लागू करेगी Bihar सरकार। Bihar राज्य पत्रकार बीमा योजना के लिए इस दिन तक पत्रकार कर सकते हैं आवेदन। पंकज त्रिपाठी के फिल्म मैं अटल हूं के इस डायलॉग ने दर्शकों का जीता दिल। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा महेंद्र सिंह धोनी का यह वीडियो। इसके साथ ही बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। घर घर Kisan Credit Card का लाभ पहुंचाने के लिए Bihar सरकार चला रही अभियान। Bihar में एक करोड़ अंठानवे लाख किसान ऐसे हैं जो निबंधित हैं, लेकिन इनमें से 80% किसानों के पास Kisan Credit Card नहीं है। मिली जानकारी के अनुसार महज 38 लाख किसान ही ऐसे हैं जिनके पास Kisan Credit Card मौजूद है। अब इसे देखते हुए राज्य सरकार का बड़ा फैसला सामने आया है। साथ ही Kisan Credit Card को पीएम किसान योजना के लाभुकों को भी देने का आदेश दिया गया है। आपको बता दें कि Kisan Credit Card योजना का लाभ सभी किसानों को मिल सके, इसके लिए Bihar सरकार अभियान चला रही है। इस अभियान का नाम है घर घर कोसी अभियान। इस अभियान को प्रदेश के 8000 से भी अधिक पंचायतों में चलाया जा रहा, ताकि नए Kisan Credit Card को 3.38 लाख किसानों तक पहुंचाया जा सके। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे मनीष मेहरोत्रा के बारे में। इनका जन्म आज के दिन वर्ष 1974 में Bihar की राजधानी Patna में हुआ था। ये पाक कला के क्षेत्र में लोगों के बीच प्रसिद्ध हैं। ये पेशे से एक भारतीय शेफ और पाक निर्देशक हैं। इन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा Patna से ही पूरी की थी और उच्च शिक्षा के लिए मुंबई आ गए, जहां इंस्टीट्यूट ऑफ होटल मैनेजमेंट में इन्होंने अपना शानदार करियर बनाया। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत ताज ग्रुप ऑफ होटल से की थी। यहां इन्होंने किचन मैनेजमेंट ट्रेनिंग के रूप में काम किया था और एशियाई व्यंजनों की कला में महारत पाई। ये कई टेलीविजन प्रोग्राम में भी आ चुके हैं। साल 2015 में ये मास्टर शेफ इंडिया के शो में एक मुख्य अतिथि के रूप में आए थे। वर्ष 2011 में एनडीटीवी गुड टाइम्स में television cooking game show Foodistan में भी काम कर चुके हैं। अब Bihar में विज्ञापन नीति को सख्ती से लागू करेगी Bihar सरकार। नगर निकायों में होर्डिंग समेत कई तरह के विज्ञापन लगे दिखते हैं, लेकिन अब इन विज्ञापनों को नियंत्रित करने और इनसे राजस्व वसूलने की तैयारी Bihar सरकार द्वारा की जा रही है, जिसके तहत विज्ञापन नीति को पूरी तरह से Bihar में सख्ती से लागू करने की बात सामने आ रही। इस संबंध में तेजस्वी यादव ने कहा है कि सिर्फ Patna शहर में विज्ञापन का करीब 100 करोड़ रुपए सालाना का कारोबार है। Patna समेत अन्य सभी शहर होर्डिंग से पटे हुए हैं, लेकिन सरकार को इनसे एक चवन्नी का भी राजस्व नहीं मिलता है। सभी नगर निकायों को विज्ञापन नीति के क्रियान्वयन से संबंधित दिशा निर्देश जारी कर दिया जाएगा। KK Pathak लंबी छुट्टियों के बाद अपने पद पर आए वापस। KK Pathak के अवकाश को लेकर कई अटकलें लगाई जा रही थी। KK Pathak ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि इन कयासों के बीच ही शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव छुट्टियों से लौट आए हैं और अपने पदभार को संभाल लिया है।
सोशल मीडिया पर भी KK Pathak के अवकाश को लेकर कई खबरें देखने को मिल रही थी, लेकिन छुट्टी से अपने पद पर वापस लौटकर KK Pathak ने सभी के अटकलों और खबरों पर लगाम लगा दिया है। आपको बता दें कि KK Pathak 8 जनवरी को ही छुट्टी पर गए थे। यह छुट्टी 16 जनवरी तक उन्होंने ली थी। हालांकि 17 को प्रशासनिक छुट्टी के कारण वे अपने पद पर वापस नहीं लौटे थे। हालांकि अब KK Pathak अपने पद पर वापस आ चुके हैं। प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दिन Patna में रहेगी सुरक्षा की चौकस व्यवस्था। प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दिन Bihar के सभी कई प्रमुख मंदिरों में धार्मिक अनुष्ठान की खास तैयारी चल रही है। इस खास आयोजन को लेकर Patna में सुरक्षा को लेकर भी खास बंदोबस्त किए जा रहे हैं, जिसके तहत 3000 पुलिस बलों की तैनाती Patna के साथ साथ इसके आसपास के इलाकों में भी किए जा रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार स्टेट रैपिड एक्शन फोर्स की टीम को भी अलग स्थानों पर तैनात किया जाएगा। इस मामले को लेकर डीआईजी सह एसएसपी राजीव मिश्रा ने भी जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि 22 जनवरी को अगर बिना अनुमति के जुलूस निकाला जाएगा तो उन पर बड़ी कार्रवाई होगी। शहर के हर गतिविधियों पर पुलिस सीसीटीवी के जरिए अपनी पैनी नजर रखने वाली है। स्थानीय थानों को भी अलर्ट रहने का निर्देश दिया गया है। इसके अलावा जो संवेदनशील इलाके हैं वहां और अधिक पुलिसकर्मी तैनात रहेंगे। सभी होटल और संदेहास्पद स्थानों की जांच की जाएगी। बता दें कि गणतंत्र दिवस को लेकर भी सुरक्षा व्यवस्था पर ध्यान दिया जा रहा। किसी भी तरह की संदिग्ध सूचना मिलते ही जवान और अन्य सुरक्षा टीम तुरंत सक्रिय हो जाएंगे। Bihar राज्य पत्रकार बीमा योजना के लिए इस दिन तक पत्रकार कर सकते हैं आवेदन। आईपीआरडी Bihar ने अपने सोशल मीडिया साइट पर ट्वीट के जरिए सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के एक सूचना की जानकारी साझा की है, जिसके तहत Bihar राज्य पत्रकार बीमा योजना 2014 के तहत वर्ष 2024-25 में आच्छादन और नवीकरण के लिए इच्छुक और पात्र पत्रकार या मीडिया कर्मियों को आने वाले एक वर्ष के लिए 31 जनवरी 2024 तक आवे-, आवेदन करने की बात कही गई है। इच्छुक पत्रकार विभागीय वेबसाइट www.bihar.gov.in/prdbihar पर जा सकते हैं। इससे संबंधित अधिक जानकारी भी आप सोशल मीडिया एक्स पर आईपीआरडी के आधिकारिक हैंडल या विभागीय वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। वहां आपको इससे संबंधित सभी सूचनाएं उपलब्ध हो जाएंगी। इस संबंध में सूचना जनसंपर्क विभाग के सचिव प्रत्यय अमृत द्वारा कहा गया है कि इस योजना में ग्रुप मेडिक्लेम और व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा दोनों को शामिल किया गया है। ग्रुप मेडिक्लेम में बीमितों के लिए फ्लोटिंग बेसिस पर 5 लाख रुपए तक तथा व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा में भी बीमा धारक को 5 लाख रुपए तक का बीमा किया जाता है। इसमें 21 से 70 वर्ष के पत्रकार जिनके पास 5 वर्षों का कार्य अनुभव हो वे आवेदन कर सकते हैं। BPSC ने MBBS के उम्मीदवारों को लेकर जारी की गई अधिसूचना। असिस्टेंट प्रोफेसर के 220 पदों पर नियुक्ति के लिए Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा राज्य के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालयों और अस्पतालों के सुपर स्पेशलिटी विभागों में नियुक्ति की जा रही है। आवेदन प्रक्रिया 28 जनवरी तक जारी रहेगी। जो उम्मीदवार इस भर्ती के लिए इच्छुक हैं वे इसके आधिकारिक वेबसाइट N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अब इसे लेकर आयोग की तरफ से जो अधिसूचना आई है उसके मुताबिक MBBS कोर्स में प्रत्येक अनुत्तीर्णता परीक्षा के लिए एक मेधा अंक को कम कर दिया जाएगा और तीन से अधिक अवसरों पर परीक्षाओं में अनुत्तीर्ण होने पर संबंधित आवेदन के पात्र नहीं होंगे। इस संबंध में सचिव सह परीक्षा नियंत्रक रवि भूषण द्वारा बताया गया है कि MBBS, MD, MS, PhD, DM, DNB और एमसीएच की डिग्री एनएमसी के मान्यता प्राप्त वाले कॉलेजों और संस्थानों से ही मान्य होगी। हालांकि इससे संबंधित अधिक जानकारी आपको इसके वेबसाइट पर देखने को मिल जाएंगी। मिथिला से राम भूमि अयोध्या के लिए इस दिन से शुरू होगी विमान सेवा। कई राम भक्त अयोध्या जाने को लेकर उत्साहित हैं। अयोध्या के लिए कई स्पेशल ट्रेनों का संचालन भी किया जा रहा है। अब सीता की जन्मभूमि मिथिला से भी अयोध्या के विमान सेवा को जोड़ने की तैयारी है। आपको बता दें कि मिथिला के दरभंगा से अयोध्या तक सीधी विमान सेवा एक फरवरी से शुरू होने वाली है। यह विमान सेवा स्पाइस जेट द्वारा की जा रही। ऐसे में सीता भूमि से राम ऐसे में सीता भूमि से राम भूमि अयोध्या जाने वाले भक्त के लिए यह अच्छी खबर है। राम सीता भक्त आसानी से अब दरभंगा से विमान के जरिए अयोध्या जा सकेंगे। पंकज त्रिपाठी के फिल्म मैं अटल हूं के इस डायलॉग ने दर्शकों का जीता दिल। बीते ही दिनों पंकज त्रिपाठी की फिल्म मैं अटल हूं सिनेमा घरों में रिलीज हुई। फिल्म में पंकज त्रिपाठी अटल जी के वेशभूषा में शानदार प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। फिल्म में अटल जी का भूमिका फिल्म में अटल जी की भूमिका निभा रहे पंकज त्रिपाठी ने एक से बढ़कर एक बड़े डायलॉग बोले हैं, जिसने दर्शकों का दिल जीत लिया। एक डायलॉग ने दर्शकों को खूब रोमांचित भी किया है। यह डायलॉग था, अपनी आधी आंखें बंद करके जब वह पूरी बात बोलते थे तो सात समुंदर पार हर कोई सुनता था। फिल्म को दर्शकों द्वारा काफी अच्छा रिस्पॉन्स भी दिया जा रहा है। लोग इस फिल्म के साथ साथ पंकज त्रिपाठी की एक्टिंग की भी खूब सराहना कर रहे हैं। आपको बता दें कि पंकज त्रिपाठी की गिनती बॉलीवुड में बड़े कलाकारों के बीच होती है। निर्देशक रवि जाधव ने इस फिल्म का निर्देशन किया है। फिल्म का पोस्टर भी काफी शानदार है, जो दर्शकों को अपनी तरफ लुभान्वित कर रहा है। जिला माइनिंग फंड में लापरवाही को देखते हुए अधिकारियों को मिले ये निर्देश। जिला माइनिंग फंड को लेकर बड़ी लापरवाही सामने आई है। माइनिंग फंड की योजनाओं की जानकारी राज्य मुख्यालय के माध्यम से लगातार जिलों में तलब हो रही है। बावजूद इसके मुख्यालय को सूचना देने से जिलों के अधिकारी बचने की कोशिश कर रहे हैं। इस बात की जानकारी खान एवं भूतत्व विभाग के अपर मुख्य सचिव रवि परमार की अध्यक्षता में हुई बैठक के दौरान सामने आई है, जिसके बाद सरकार सख्ती बरत रही है। मामले को लेकर सभी जिला माइनिंग फंड में ली गई योजनाओं और अब तक हुए खर्च का आकलन करने के लिए योजना ऑडिट करवाने को लेकर खान एवं भूतत्व विभाग के अपर मुख्य सचिव रवि मनुभाई परमार ने जिलों के सभी खनिज विकास पदाधिकारियों को निर्देश दिए हैं। बैठक के दौरान जो बातें सामने आई है उसके मुताबिक साल 2022 में केंद्र सरकार ने Bihar के खनिज विकास फंड की अद्यतन स्थिति की जानकारी प्राप्त करने के लिए योजनाओं का पैन पंजीयन करवाने का निर्देश दिया था। इस निर्देश के बाद भी केवल 28 जिलों ने ही पैन पंजीयन करवाया, बाकी 10 जिलों ने अभी तक इस निर्देश का पालन नहीं किया है। जिसके बाद अपर मुख्य सचिव ने जिलों के खनिज विकास पदाधिकारियों को इसे करवाने के लिए एक महीने की मोहलत दी है। साथ ही डीएमएफ खाता का ऑडिट और वार्षिक रिपोर्ट भी मुख्यालय को भेजने के आदेश दिए हैं।
मां के साथ जेल में बंद नाबालिग बच्चे की शिक्षा को लेकर कोर्ट ने स्पष्ट की स्थिति। राज्य के जेलों में अपनी मां के साथ जो एक से छह वर्ष तक के बच्चे जेल में बंद हैं, उन बच्चों की शिक्षा को लेकर तेईस फरवरी को Patna हाईकोर्ट में सुनवाई होगी। इस मामले को लेकर इससे पूर्व में भी सुनवाई हो चुकी है। उस वक्त कोर्ट ने जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव को आदेश देते हुए कहा था कि कुल दो सौ अट्ठाईस नाबालिग बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था करने के लिए कार्रवाई की जाए। इसके अलावा इस मामले में राज्य सरकार को स्थिति स्पष्ट करते हुए जवाब देने के निर्देश भी कोर्ट द्वारा दिए गए थे, लेकिन अब एक बार फिर से राज्य सरकार ने इस मामले में जवाब देने के लिए समय मांगा है। इस बात की जानकारी याचिकाकर्ता के अधिवक्ता विकास पंकज द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि यदि अगली सुनवाई में राज्य सरकार ने जवाब दायर नहीं किया तो संबंधित अधिकारियों को कोर्ट तलब कर सकता है। एंटीबायोटिक दवाओं को लेकर केंद्र सरकार ने जारी किया दिशा निर्देश। भारत सरकार एंटीबायोटिक दवा या रोगाणुरोधी दवाओं के दुरुपयोग को रोकने के लिए जागरूक है। इसी कड़ी में केंद्र सरकार ने डॉक्टर्स और अन्य चिकित्सा संघों के लिए यह अनिवार्य कर दिया है कि वे इन दवाओं को लिखते समय अपने नुस्खे और सटीक संकेत भी लिखें। सभी फार्मासिस्ट संघों से भारत सरकार द्वारा कहा गया है कि वे केवल योग्य डॉक्टर के नुस्खे पर ही एंटीबायोटिक्स दें। इस संबंध में एक अपील पत्र भी लिखा गया है। बता दें कि स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय, जो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का एक विंग है, उसने एंटीबायोटिक दवाओं के दुरुपयोग को रोकने के लिए भारत के सभी मेडिकल कॉलेजों, मेडिकल एसोसिएशन और फार्मासिस्ट एसोसिएशन के डॉक्टरों से यह अपील पत्र भेजा है। स्वास्थ्य सेवाओं के महानिदेशक अतुल गोयल द्वारा कहा गया है कि रोगाणु प्रतिरोध मानवता के सामने आने वाले शीर्ष वैश्विक सार्वजनिक स्वास्थ्य खतरों में से एक है। आज के मौसम का मिजाज राज्य के उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व भागों में एक या दो स्थानों में भीषण शीत दिवस होने की संभावना है। वहीं राज्य के उत्तर मध्य भाग के कुछ स्थानों में भी शीत दिवस की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 48 घंटे के दौरान राज्य के न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की कमी होने की पूर्वानुमान है। वहीं आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। प्रदेश के लगभग सभी जिलों में 16 से 18 डिग्री तक अधिकतम तापमान रहने की संभावना जताई गई है। वहीं न्यूनतम तापमान 6 से 8 डिग्री और 8 से 10 डिग्री तक रह सकती है। उद्योगपति अनिल अग्रवाल ने अपने वैवाहिक जीवन की ये बातें सोशल मीडिया पर की शेयर। Bihar से संबंध रखने वाले अरबपति उद्योगपति और वेदांता ग्रुप के चेयरमैन अनिल अग्रवाल अक्सर सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं। अब एक बार फिर से सोशल मीडिया पर उन्होंने अपने वैवाहिक जीवन का एक किस्सा साझा किया है। इस पोस्ट के जरिए उन्होंने बताया कि वो अपनी पत्नी किरण की सादगी और मासूमियत से बेहद प्रभावित थे। उन्होंने बताया कि मैंने और किरण ने कई फिल्में साथ साथ देखी हैं, लेकिन राजेश खन्ना की राजा रानी जो हमने Patna के अशोक टॉकीज में देखी थी वो आज भी याद है। उस दौरान किरण से अनिल की सगाई तो हो चुकी थी, लेकिन शादी नहीं। उस जमाने में सगाई के बाद भी लड़के लड़की का मिलना सही नहीं माना जाता था।
ऐसे में एक मौका हाथ लगा। मेरे यह मौका मुझे मेरे तारनहार कृष्ण के जन्मदिन के अवसर पर मिला। उन्होंने बताया कि जन्माष्टमी का प्र... उन्होंने बताया कि जन्माष्टमी का प्रसाद एक डिब्बे में डालकर माताजी ने छोटे भाई नवीन को दिया था ताकि वो मेरे ससुराल तक पहुंचा सके, लेकिन ये डब्बे अनिल खुद अपने ससुराल पहुंचाना चाहते थे ताकि होने वाली पत्नी का एक की एक झलक वे पा सके। ऐसे में उन्होंने किसी तरह किरण तक यह बात पहुंचा दी कि शाम साढ़े छह बजे वे किरण को फिल्म दिखाने टॉकीज ले जाएंगे। बड़े ही उलझनों के बाद वे किरण के साथ फिल्म देखने आखिर पहुंच ही गए और खुशी के दो पल पहली बार उन्होंने अपनी पत्नी किरण के साथ बिताए। Patna किलकारी संस्थान के ये बच्चे गणतंत्र दिवस परेड में होंगे शामिल। Bihar के Patna में किलकारी संस्था के बच्चों ने अपनी प्रतिभा से सबों का दिल जीत लिया है। गणतंत्र दिवस परेड और बीटिंग the retreat ceremony में राष्ट्रीय स्तर पर कला उत्सव में भारत के सरकार की तरफ से इन विजेताओं को आमंत्रित किया गया है। 24 से 29 जनवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। इस संबंध में संस्था के निदेशक ज्योति परिहार द्वारा बताया गया कि किलकारी के पांच बच्चे दिल्ली में गणतंत्र दिवस के अवसर पर होने वाले कर्तव्य पथ पर परेड में शामिल होंगे। इनमें Patna किलकारी के तीन और पूर्णिया के दो बच्चे रहेंगे। ये बच्चे भारत के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के समक्ष अपने अनुभवों को साझा भी करेंगे। कार्यक्रम में राष्ट्रीय स्तरीय कला उत्सव प्रतियोगिता के विजेता शास्त्रीय संगीत में गोल्ड मेडल पाने वाले उदयन झा, क्लासिकल डांस में सिल्वर मेडल पाने वाले मोहम्मद आरिफ, एकल नाटक में सिल्वर मेडल पाने वाले सुमित कुमार और खेल खिलौने में सिल्वर मेडल पाने वाले आदित्य कुमार शामिल होंगे। Bihar के इस जगह पर 40 पेटी विदेशी शराब के साथ एक पिकअप हुआ जब्त। Bihar तस्करों पर नकेल कसने के लिए Bihar सरकार प्रयासरत है। बावजूद इसके आए दिन शराब तस्करी के मामले सामने आते रहते हैं। अब इसी कड़ी में चांदन पुलिस द्वारा झारखंड बॉर्डर से सटे एरिया में सघन वाहन जांच अभियान चलाया जा रहा ताकि शराब तस्करों पर शिकंजा कसा जा सके। इस अभियान के दौरान चांदन पुलिस को सफलता भी मिली है। दरअसल देवघर कटोरिया मुख्य मार्ग पर तुर्की मोड़ के नजदीक एक पिकअप वाहन से 40 पेटी विदेशी शराब जब्त किए गए हैं। साथ ही एक चालक को भी गिरफ्तार किया गया है। मामले को लेकर प्रभारी थाना अध्यक्ष विष्णु देव कुमार द्वारा बताया गया है कि शराब को झारखंड के देवघर से बेगूसराय ले जाया जा रहा था, जिसे एसआई गोरखनाथ के द्वारा वाहन जांच के दौरान पिकअप वाहन में बने बॉक्स की तलाशी लेने पर 40 पेटी 960 बोतल के साथ चालक को गिरफ्तार कर लिया गया है। आगे उन्होंने बताया कि गाड़ी के रजिस्ट्रेशन नंबर बी आर एक शून्य जी ए शून्य तीन छह आठ नंबर के नाम से पता करके मद्य निषेध अधिनियम के तहत केस दर्ज कर चालक को बांका जेल में भेजा गया है। भारत सरकार ने कोचिंग संस्थानों के लिए जारी किए दिशा निर्देश। कोचिंग चलाने वाली संस्थाओं और बच्चों को लेकर भारत सरकार और शिक्षा मंत्रालय द्वारा बड़ी गाइडलाइन जारी की गई है। दरअसल शिक्षा मंत्रालय द्वारा निर्देश जारी करते हुए कहा गया है कि अब देश के किसी भी कोने में कोचिंग संस्थान में 16 से साल से कम उम्र के विद्यार्थियों को दाखिला नहीं दिया जाएगा। साथ ही अब ये कोचिंग संस्थान अच्छे नंबर या रैंक दिलाने की गारंटी जैसे भ्रामक वादे भी नहीं करेंगे। आपको बता दें कि कुछ समय से कोचिंग संस्थानों में आग की घटना, खुद के जान से मारने के मामले और अन्य कई मामलों को लेकर शिकायतें देखने को मिल रही थी, जिसके बाद कोचिंग संस्थानों को लेकर इस तरह के दिशा निर्देश जारी किए गए हैं ताकि जो निजी कोचिंग संस्थान मनमाने ढंग और बेतरतीब तरीके से चलाए जा रहे हैं उस पर रोक लगाई जा सके। दिशा निर्देश के मुताबिक कोई भी कोचिंग संस्थान स्नातक से कम योग्यता वाले शिक्षकों को नियुक्त नहीं करेगा। साथ ही बच्चों के नामांकन के लिए अच्छे रैंक या अच्छे नंबर की गारंटी या अन्य भ्रामक वादे माता-पिता से नहीं करेगा। इसके अलावा बच्चों का कोचिंग संस्थान में नामांकन 16 वर्ष के बाद ही हो, जब तक बच्चे माध्यमिक विद्यालय से पास ना हो जाएं। 30 जनवरी को Bihar दौरे पर पहुंच रहे जेपी नड्डा। Bihar में सियासी उलटफेर की खबर चरम पर है। नीतीश कुमार फिर से पलटी मारेंगे, इसकी चर्चा राजनीतिक दलों के बीच देखने को मिल रही। हालांकि कोई भी आधिकारिक तौर पर स्पष्ट नहीं कर रहा है। अब इसी राजनीतिक सरगर्मी के बीच बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा Bihar दौरे पर आ रहे हैं। Bihar के katihar में जेपी नड्डा का आगमन 30 जनवरी को होने वाला है। राजनीतिक तौर पर जेपी नड्डा का यह दौरा काफी महत्वपूर्ण है। katihar पहुंचकर नड्डा एक बड़े जनसभा को संबोधित करेंगे और सीमांचल के मतदाताओं को साधने के प्रयास भी करेंगे। Bihar आने के बाद नड्डा अपने पार्टी के नेताओं को आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर भी बातचीत करने वाले हैं। इससे पहले भी जब नड्डा Bihar दौरे पर पहुंचे थे तो उन्होंने Bihar में मौजूदा सत्ताधारी पार्टियों पर जमकर निशाना साधा था। वहीं सीएम नीतीश को लेकर उन्होंने कहा था कि नीतीश आज जेपी के विरोधियों के साथ खड़े हो गए हैं। नीतीश की राजनीतिक विचारधारा आज कहां तक पहुंच गई, ये सब देख रहे हैं। हालांकि इस बार नीतीश कुमार के एनडीए में शामिल होने को लेकर अटकलें लगाई जा रही। राबड़ी आवास पर ईडी का पहुंचा पत्र। लालू परिवार को लैंड फॉर जॉब मामले में अभी तक राहत नहीं मिल पाई है। अब एक बार फिर से Patna स्थित राबड़ी के आवास पर ईडी के अधिकारी पहुंचे थे। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक ईडी के अधिकारी ने राबड़ी आवास में एक पत्र सौंपा है। लोगों के बीच चल रही चर्चा के मुताबिक यह पत्र बार बार कोर्ट बुलाने के बावजूद भी कोर्ट में उपस्थित नहीं होने को लेकर है। तेजस्वी यादव को दो बार ईडी अधिकारियों का समन मिला, उसके बाद भी वे पेश नहीं हुए, जिसके बाद तेजस्वी को यह तीसरा समन मिला है। अब इस बार भी तेजस्वी ईडी अधिकारी के सामने पेश होते हैं या नहीं, इसकी चर्चा लोगों के बीच देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि लैंड फॉर जॉब का यह मामला 14 साल पुराना है, जो मामला अभी तक चल रहा और लालू परिवार के लिए परेशानी का सबब बनता ही जा रहा है। नीतीश कुमार के एनडीए में शामिल होने को लेकर सम्राट चौधरी का बयान आया सामने। Bihar के सियासत में अटकलबाजी का दौर जारी है। नीतीश कुमार के पलटी मारने की चर्चा काफी तेजी से देखी जा रही। अब इसी बीच Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि अगर नीतीश कुमार बीजेपी की सदस्यता ग्रहण करेंगे तो वह उनका स्वागत करेंगे। वहीं अमित शाह के बयान को लेकर नीतीश कुमार के खास रहे अशोक चौधरी का बयान भी सामने आया। उन्होंने कहा कि अमित शाह ने कभी ये बात नहीं बोली कि नीतीश कुमार के लिए दरवाजे बंद हो चुके हैं। उन्होंने कहा है कि अमित शाह ने ऐसा बोला है कि अगर कोई प्रस्ताव देगा तो विचार किया जाएगा, लेकिन हम लोगों ने तो अभी कोई प्रस्ताव दिया नहीं है।
सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा महेंद्र सिंह धोनी का यह वीडियो। भारतीय क्रिकेटर एम एस धोनी अपने किसी नए अंदाज को लेकर अक्सर सोशल मीडिया पर वायरल होते रहते हैं। एक बार फिर से सोशल मीडिया पर उनका यह वीडियो वायरल हो रहा। दरअसल महेंद्र सिंह धोनी का यह वीडियो किसी पार्टी से कैप्चर किया गया है। यह पार्टी स्टार क्रिकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत की बहन साक्षी पंत की सगाई को लेकर था, जहां धोनी भी शरीक हुए थे। इस वीडियो में देखा गया कि पार्टी में मौजूद सिंगर साक्षी पंत से धोनी की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि अब माही वे गाना शुरू करते हैं। इसे सुनते ही धोनी मजाकिया अंदाज में कहते हैं, रुलाएगा क्या? फिर अपनी बीवी को लेकर कहते हैं कि इसे रुलाएगा क्या? अब माही का यह मजाकिया अंदाज उनके फैंस को काफी पसंद आ रहा और सोशल मीडिया पर यह खबर तेजी से वायरल भी हो रहा। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष 1817 में कलकत्ता हिंदू कॉलेज की स्थापना हुई थी। आज के दिन वर्ष अठारह में पहली बार बास्केटबॉल खेला गया था। आज के दिन वर्ष उन्नीस में भारत की पहली परमाणु भट्टी अप्सरा का उद्घाटन हुआ था और भारत द्वारा आर्थिक प्रतिबंध लगाए जाने के बाद दक्षिण अफ्रीका ने भारतीय जहाजों को अपने यहाँ सुविधाएं नहीं देने की घोषणा की थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम का उदय केंद्र शासित प्रदेश के रूप में हुआ था। आज के दिन वर्ष 2010 में गुरु दत्त की फिल्में चौदहवीं का चांद, कागज के फूल और साहब बीवी और गुलाम आदि फिल्म को फिल्माने वाले सिनेमेटोग्राफर वी के मूर्ति को वर्ष 2018 के प्रतिष्ठित दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के लिए चुना गया था। आज के दिन भारत में मोबाइल पोर्टेबिलिटी सेवाओं की शुरुआत हुई थी। आज के दिन वर्ष 2018 में भारत ने लगातार दूसरी बार नेत्रहीन क्रिकेट विश्व कप जीता था। आज के दिन वर्ष 2020 में बॉलीवुड अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को मेंटल हेल्थ के बारे में जागरूकता फैलाने और इसका नेतृत्व करने के लिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तरफ से क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। आज के दिन वर्ष 1871 में रतनजी टाटा का जन्म हुआ था। ये टाटा समूह को खड़ा करने वाले चार लोगों में से एक थे। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में हिंदी साहित्यकार स्वयं प्रकाश का जन्म हुआ था। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे सप्ताह में मिलने वाली तीन छुट्टियों के बारे में। सोशल मीडिया के जमाने में मिनटों नहीं लगते और खबर दूर दूर तक वायरल हो जाते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि सोशल मीडिया पर प्रसारित होने वाली सभी खबरें सच ही हों। इसी कड़ी में आज हम आपको एक और ऐसी खबर की जानकारी देंगे जो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही है। दरअसल वायरल हो रहे इस खबर में दावा किया जा रहा था कि अब सप्ताह में दो नहीं बल्कि तीन छुट्टियां मिलेंगी। एक तस्वीर के जरिए इस खबर को लेकर कहा गया कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन अगले बजट में तीन दिन की वीक ऑफ नीति की घोषणा करने, करने वाली हैं। इस बजट को 1 फरवरी 2024 को पेश किया जाएगा। इसमें कहा गया कि 1 जुलाई से कंपनियां कर्मचारियों को तीन दिन की छुट्टी दे सकेंगी। इन हैंड सैलरी घट सकती है, जबकि पीएफ का पैसा बढ़ाया जा सकता है। मोदी सरकार ने श्रम कानून नियमों को तुरंत लागू करने की योजना बनाई है। लेकिन आपको बता दें कि पीआईबी की फैक्ट टीम द्वारा इस खबर को पूरी तरह से फर्जी करार दिया गया है। ऐसा कोई प्रस्ताव किसी भी मंत्री द्वारा सामने नहीं आया है।
इसलिए वायरल हो रही यह खबर पूरी तरह से फर्जी है। ईपीएफओ द्वारा आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ के अमान्य होने के बाद इस तरह से डेट ऑफ बर्थ करवाए वेरीफाई। अब ईपीएफओ द्वारा आधार कार्ड के डेट ऑफ बर्थ वेरिफिकेशन को अमान्य कर दिया गया है। ऐसे में लोग काफी कंफ्यूज हैं कि अब आधार कार्ड का क्या काम होगा। ऐसे में कई लोग इस चीज को लेकर भी सोच पड़ रहे हैं कि आखिर डेट ऑफ बर्थ का वेरिफिकेशन वो करवाएंगे कैसे। ऐसे में यूआईडीएआई के मुताबिक आधार कार्ड को पहचान पत्र और निवास प्रमाण पत्र के तौर पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए। हालांकि इसके बाद भी आधार कार्ड की जरूरत कम नहीं हुई है। वहीं बर्थ ऑफ सर्टिफिकेट के लिए सरकारी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से मिली मार्कशीट, मेडिकल सर्टिफिकेट, पासपोर्ट और पैन नंबर का इस्तेमाल किया जा सकेगा। शेयर बाजार में इस वजह से शनिवार को होगा स्पेशल ट्रेंडिंग। शेयर बाजार में शनिवार और रविवार को साप्ताहिक अवकाश होता है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। शनिवार को भी इस बार शेयर बाजार में स्पेशल ट्रेंडिंग होने वाली है। आपको बता दें कि स्टॉक एक्सचेंज बीएसई और एनएसई की तरफ से सर्कुलर जारी हुआ था, जिसके मुताबिक डिजास्टर रिकवरी साइट पर स्विच करने के लिए दो विशेष लाइव सेशन आयोजित किए जाएंगे। पहला सेशन सुबह के समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर शुरू होने वाला है, तो वहीं दूसरा सेशन साढ़े बारह बजे बंद होगा। इस ट्रेंडिंग सेशन के जरिए इस चीज पर नजर रखा जाने वाला है कि इमरजेंसी के हालात में सर्वर की कैपेबिलिटी कितनी है। लगातार दो दिनों की गिरावट के बाद बीते ही दिनों बढ़त के साथ शेयर बाजार बंद हुआ था। निफ्टी इक्कीस हजार छह सौ के पार बंद हुआ है। कारोबार के अंत में सेंसेक्स चार सौ छियानवे दशमलव तीन सात अंक या शून्य दशमलव सात शून्य फीसदी बढ़कर इकहत्तर हजार छह सौ तिरासी दशमलव दो तीन पर और निफ्टी एक सौ सात दशमलव एक शून्य अंक या शून्य दशमलव सात पाँच फीसदी की तेजी से लेकर इक्कीस हजार छह सौ बाईस दशमलव चार शून्य पर बंद हुआ है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को गुरु गोविंद सिंह जयंती मनाई गई है? ऑप्शन ए है सत्रह जनवरी, ऑप्शन बी है अठारह जनवरी, ऑप्शन सी है सोलह जनवरी, ऑप्शन डी है पंद्रह जनवरी। इसका सही उत्तर है सत्रह जनवरी। हाल ही में भारत के किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को असम के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन ए है डीवाई चंद्रचूड़, ऑप्शन बी है एमपी शास्त्री, ऑप्शन सी है रंजन गोगोई, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है रंजन गोगोई। हाल ही में कहा कि बेगमपेट एयरपोर्ट पर विंग्स इंडिया 2024 प्रदर्शनी शुरू हुई है? ऑप्शन ए है तमिलनाडु, ऑप्शन बी है हैदराबाद, ऑप्शन सी है Patna, ऑप्शन डी है दिल्ली।
इसका सही उत्तर है हैदराबाद। Bihar के किन राज्यों में सबसे अधिक गन्ना उत्पादन होता है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश और राजस्थान, ऑप्शन बी है Bihar हरियाणा, ऑप्शन सी है राजस्थान और हरियाणा, ऑप्शन डी है Bihar और उत्तर प्रदेश। इसका सही उत्तर है Bihar और उत्तर प्रदेश। Bihar में कृषि रोड मैप की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन ए है 2006, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ इक्यानवे, ऑप्शन सी है 2008, ऑप्शन डी है 2013। इसका सही उत्तर है 2008। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है खुशी शर्मा, अशोक कुमार, राजीव कुमार, मुकेश, अनवर करीम खान, शिव कुमार प्रसाद, नुन्नू गोलू कुमार, मंजू देवी, अतीक खान, प्रेम कुमार, रंजीत मिश्रा, अमृता कुमारी, अंजुम खातून, गोनर शर्मा, पंकज कुमार दास, सुकुमार सिंह, एमडी कादिर, एमडी साकिर हुसैन, विवेक कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आप Bihar में चल रही किसी भी योजना का लाभ ले रहे हैं? यदि हाँ तो उसका नाम बताएं। आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।